नमस्ते, wow creation चैनल में आप सभी का स्वागत है। गले का एक और रोग जो व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। बार बार व्यक्ति को लगता है कि गले के अंदर कुछ चिपका हुआ है। आप बार बार उसके अंदर खकार लेते हैं बार बार खांसी करते हैं, लेकिन वो बाहर नहीं निकलता। ऐसा लगता है कि कुछ अटक रहा है, कुछ चिपका हुआ है और कफ बहुत ज़्यादा बन रहा है। इसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं। अगर आपको इस प्रकार की कोई भी समस्या है तो आज की इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए। ये उपाय आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होंगे। गले के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं और उसके जितने भी उपाय हैं वो सारे के सारे बेनिफिट करते हैं अगर आप उनको अपनाते हैं। अगर यह वीडियो भी थोड़ा सा यूजफुल लगता है तो सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। नए दर्शक पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो पोस्ट करूँ आप तक आ सके। बहुत सारा ट्रीटमेंट लिया है और बार बार फिर भी आपको ऐसा महसूस होता है कि गले के अंदर कुछ चिपक रहा है, फंसा हुआ है, अटका हुआ है या फिर खांसी लेते हैं तो कफ बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो इसके पीछे सबसे पहले हम कारण जान लेते हैं। जो सबसे प्रमुख कारण होता है वह यही होता है कि आपको अगर सर्दी जुकाम ज़्यादा लग रहा होता है तो ये समस्या आपको हो सकती है। अगर आपको एसिडिटी की समस्या है तो भी आपको इस प्रकार संक्रमण दिखाई दे सकता है। या किसी व्यक्ति के गले के अंदर टोंसिल हो जाते हैं और टोंसिल के अंदर अगर मवाद बढ़ने लग जाता है, वहाँ कोई फोड़ा हो जाता है, उसके अंदर बार बार पस बन बनकर निकल रहा है तो भी आपको गले में इस प्रकार से चिपचिपाहट लगेगी, ऐसा लगेगा कि गले में कुछ चिपका हुआ है। तो यह भी सबसे बड़ा आपको कारण महसूस हो सकता है। अगर आपके मुँह में छाले बन चुके हैं और छालों के अंदर भी अगर इस प्रकार से मवाद बढ़ने लगा है तो भी गले के अंदर आपको चिपचिपाहट लगेगी, आपको ऐसा लगेगा कि गले में कुछ चिपका हुआ है। ज़्यादा थूक बनने के कारण भी गले में इस प्रकार से संक्रमण लग सकता है कि बार बार आपके मुँह के अंदर गीलापन रहता है, चिपचिपाहट रहती है, थूक ज़्यादा आता है और गले के अंदर अगर आप खांसी लेते हैं तो के साथ में बलगम निकलता है। किसी भी व्यक्ति के शरीर के अंदर कफ की प्रवृत्ति अगर ज़्यादा बढ़ने लग गई है, कफ ज़्यादा बन रहा है, मौसम के अकॉर्डिंग, एलर्जी के अकॉर्डिंग या किसी भी कारण से आपको इस प्रकार से कफ ज़्यादा बन रहा है तो भी आपको गले में चिपचिपाहट लगेगी। गले के अंदर ऐसा लगेगा कि कुछ अटका हुआ है, पानी भी अगर आप पीते हैं तो ऐसा लगेगा कि वो चिपका हुआ कब हटेगा। तो आज की रेमेडी आप ज़रूर फॉलो कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ भी समस्या ज़्यादा लगती है तो अपने डॉक्टर से भी ज़रूर परामर्श करें। गले में इस प्रकार से जब भी चिपचिपाहट लगे या आपको गले में कुछ अटका हुआ लगे तो सबसे पहले आप गरारे करें। गरारे के लिए यहाँ पर आप बिल्कुल सिंपल पानी होता है उसे ही गर्म करें और उसके अंदर सेंधा नमक डाल दें। सेंधा नमक जो होता है आपकी चिपचिपाहट को दूर करेगा। आपके अगर गले के अंदर किसी प्रकार का पस बढ़ने लगा होगा तो सूजन आ रही होगी, उसके अंदर पस में बहुत ज़्यादा संक्रमण हो गया होगा तो उसको वो खत्म करेगा।
तो यहाँ पर सिर्फ़ सिंपल पानी से ही आपको गरारे करने हैं, यानी कि सेंधा नमक ही आपको डालना है। अगर उसमें किसी प्रकार का गले में संक्रमण हुआ होगा, एसिडिटी की समस्या है, या फिर अगर आपको बार बार छाले बन रहे हैं तो इस प्रकार से आप गरारे करेंगे तो उसमें आपको काफ़ी आराम आएगा। तो अगर आपके गले में इस प्रकार से चिपचिपाहट लग रही है तो सेंधा नमक वाले पानी से आप गरारे करें। और दूसरा उपाय भी काफ़ी अच्छा है। अगर किसी भी व्यक्ति को गले में चिपचिपाहट लगती है, इसका मतलब यह है कि शरीर के अंदर वात बढ़ चुका है और कफ की प्रवृत्ति भी बढ़ चुकी है। वात और कफ को कंट्रोल करने के लिए हम त्रिफला पाउडर का यूज़ करेंगे, जो आपके गले के संक्रमण को भी बिल्कुल सही करेगा। जब भी किसी व्यक्ति के शरीर में तीन दोष होते हैं और तीनों ही दोष किसी न किसी प्रकार से ज़्यादा होने लगते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए त्रिफला का सेवन किया जाता है। अगर आप त्रिफला रस को शहद के साथ लेते हैं तो भी आपको गले का संक्रमण सही हो सकता है, या त्रिफला पाउडर को भी आप शहद के साथ लेते हैं तो आपको काफ़ी आराम आता है। तो दूसरा उपाय यही है कि त्रिफला पाउडर को आप एक चम्मच भर लीजिए, उसके अंदर शहद मिक्स कर दीजिए और उसे आप खा लीजिए। अगर इस तरह से आप त्रिफला पाउडर को खाएँगे तो कफ अगर ज़्यादा बनने लग गया होगा, गले में भी, फेफड़ों में भी छाले भी हो रहे होंगे तो वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और टोंसिल के अंदर भी अगर संक्रमण हुआ होगा तो वो उसको सही करेगा। साथ में ही अगर आपकी वात बढ़ चुका है या कफ बढ़ चुका है तो उस प्रवृत्ति को भी वो कंट्रोल करेगा। तो इसीलिए त्रिफला पाउडर को आप शहद के साथ लीजिए। अगर आपको गले के अंदर बार बार चिपचिपाहट लग रही है बार बार अटका हुआ लग रहा है, अगर आप शहद के साथ नहीं ले सकते तो दूसरा ऑप्शन भी आपके पास में है कि आप त्रिफला पाउडर को थोड़ी सी देर पानी के अंदर बॉईल कर लीजिए, उस पानी को भी आप पी सकते हैं। इसी तरह से अगर त्रिफला पाउडर नहीं है तो त्रिफला रस को गर्म पानी के साथ में भी ले सकते हैं। कहने का मतलब यही है कि अगर आपके गले में बार बार चिपचिपाहट लग रही है तो त्रिफला को आपको यूज़ करना है। अब आप इसे किसी भी तरह से लीजिए, आपके गले का संक्रमण बिल्कुल सही हो जाएगा। वात बढ़ चुका होगा उसको कंट्रोल करेगा, कफ बढ़ चुका होगा उसको कंट्रोल करेगा, आपके बार बार सर्दी जुकाम होने को बिल्कुल सही करेगा, किसी भी प्रकार की एलर्जी होगी, टोंसिल बढ़ चुका होगा उसको वो सही करेगा, गले में दर्द हो रहा होगा या फेफड़ों तक भी अगर कफ की प्रवृत्ति बढ़ चुकी है तो वो उसको कंट्रोल करेगा। अगर आपको कुछ फायदा मिलता है तो कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। Thank you so much.